ओके, आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ इस तरीके का थंबनेल से हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं pixllab के अंदर। यूट्यूब पे बहुत सारे प्रोफेशनल क्रिएटर इस टाइप का थंबनेल को यूज़ करते हैं, स्पेशली जो एडिटिंग ट्यूटोरियल से बनाते हैं इस टाइप के थंबनेल को यूज़ करते हैं और उनकी वीडियो जो वायरल भी हो जाती। तो अगर आप भी इस तरीके का थंबनेल क्रिएट करना चाहते हो और अपनी वीडियो को वायरल करना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना।
ट्यूटोरियल को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक प्रूफ दिखा देना चाहता हूं ताकि आप ये भरोसा कर लो कि सुधांशु भाई को आता है और ये हमें बता सकते हैं। तो मैं जस्ट यहाँ पे अपना pixllab को ओपन करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल सेम मैंने एडिट करके रखा हुआ है, सिर्फ कलर से थोड़े आपको अलग टाइप के लग रहे होंगे, वो भी मैं बताता हूँ कैसे सेम आते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो सारा मैंने यहाँ पे मैनुअली एडिट किया, तो आप ये समझ चुके हो कि सुधांशु भाई को डिज़ाइन बनाना तो आता है। अब उसके बाद सेम आउटपुट लाने के लिए इसमें थोड़ा कलर ग्रेडिंग करना पड़ता है, ठीक है। तो लाइटरूम में मैं आता हूँ एंड यहाँ आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कलर ग्रेडिंग करके रखा हुआ है और बिल्कुल सेम आउटपुट हमें मिल जा रहा है। तो यार ये तो आप कंफर्म हो गए कि सुधांशु भाई को आता है, अब सुधांशु भाई हमें बता सकते हैं। तो अब आप वीडियो को लास्ट तक देख लेना एंड आपको हर एक स्टेप में डिटेल में दिखाने वाला हूँ। थोड़ी सी वीडियो लंबी भी हो सकती लेकिन यार बिल्कुल एक्यूरेट चीज़ मैं आपको बताऊंगा। और देखो जो pixllab से क्रिएट करना ना बहुत ही आसान है और इसका मेन पॉइंट क्या है कि आप बार बार इसमें फोटो को चेंज करके जस्ट एक बार अगर आप इस तरीके का डिजाइन बना लोगे ना तो अपने सिर्फ यहाँ पे आप क्लिक करके अपने फोटोज़ को चेंज कर करके तुरंत अपने थंबनेल को चेंज कर सकते हो, मीन्स नया थंबनेल बना सकते हो। लेकिन अगर PS touch की बात की जाए तो PS touch में आपको हर एक बार फिर से आपको डिज़ाइन बनाने पड़ती हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा प्लस पॉइंट है अगर आप pixllab से सीख जाते हो। PS touch चलाने में भी काफ़ी मुश्किल होता है यार, उससे मैंने खुद ट्राई किया था, नहीं हो रहा था मेरे से, तो मैंने pixllab में ही क्रिएट कर दिया, ठीक है। तो काफ़ी बकवास कर लेने के बाद यहाँ पर ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते हैं हम। तो सबसे पहले तो आपको pixllab को ओपन करना है एंड ओपन करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आता है, ये तो पता ही होगा हमें। अब उसके बाद हमें YouTube thumbnail का साइज़ बनाना है, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं, इमेज साइज़ के ऊपर जाते हैं, कस्टम के ऊपर जाके YouTube thumbnail को सेलेक्ट करके डन कर लेंगे। साइज़ क्रिएट हो गया। अब उसके बाद ये जो टेक्स्ट है इसकी ज़रूरत नहीं है अभी, तो फिलहाल इसे डिलीट कर देते हैं। और बैकग्राउंड सबसे पहले हम क्रिएट करते हैं। तो बैकग्राउंड क्रिएट करने के लिए आपको लास्ट वाले बटन के ऊपर आना है, नॉइज़ के ऊपर क्लिक करना है एंड इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करके आप इसका अल्फा को इंक्रीज़ करना, 80 से 90 के बीच में इंक्रीज़ करना है और यहाँ पे इसे आपको कम कर देना है, ठीक है। 4 या 5 इनहेंस को रखना है एंड डन कर देना है। Then उसके बाद ब्राइटनेस के ऊपर जाके इसको 60 टू 70 के बीच में आपको इसे रख देना है एंड डन करना है। Then यहाँ पे आपको सेचुरेशन के ऊपर आके इसे बिल्कुल 100 0 कर देना है, ठीक है, <laughs> मीन्स -100 कर देना है एंड डन करना है। इतना काम आप कर लोगे तो आप देख सकते हो कि हमारा जो बैकग्राउंड है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है, देख सकते हो। अब इसे अगर और अच्छा क्रिएट करना है तो आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना एंड फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक करके या फिर इमेज के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको इमेज यूज़ कर सकते हो ताकि आपकी जो बैकग्राउंड है वो और भी ज़्यादा बढ़िया लगे देखने में। देख सकते हो ये सभी इमेजेस यूज़ करने से बैकग्राउंड अच्छी लग रही। अगर यहाँ पे आपको इमेजेस इस तरीके के नहीं मिलते हैं तो आप यहाँ पे सिंपली सब फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक करना, तो आप यहाँ पे अपने गैलरी से भी जाके जस्ट कोई फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हो। मेरे एक पिंस फोल्डर है जहाँ पे कि कुछ फ़ोटोज़ मेरे रहती हैं, तो यहाँ पे आता हूँ एंड उसके बाद इस वाले फ़ोटो को सेलेक्ट करके डन करता हूँ। तो आप देख सकते हो और भी अच्छा हमारा बैकग्राउंड बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बैकग्राउंड क्रिएट करना है। बैकग्राउंड क्रिएट हो गया। अब उसके बाद हमें यहाँ पे फोटोज़ को ऐड करना है। तो फोटो ऐड करना मीन्स जो आप थंबनेल में दिखाना चाहते हो वो वाला फोटो ऐड करने के लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है और अपनी फ़ोटोज़ को सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे 3 फ़ोटोज़ रखा हुआ हूँ जो कि यूज़ करने वाले हूँ, तो इसमें से एक को सेलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद इसे डन करते हैं। तो फर्स्ट फोटो को आप सेलेक्ट करके जस्ट डन करना एंड इसका साइज़ को कुछ इतना आप रख सकते हो, देख लो, ठीक है, इतना आप कर लेना। और इसे ना मिडिल में आपको एडजस्ट करना होगा, तो आपको सिंपली सा रिलेटिव पोजीशन के ऊपर आना एंड इसके ऊपर क्लिक कर दो तो ये मिडिल में आ जाएगा। Then उसके बाद आपको इसमें दो काम करनी, एक तो यहाँ पे स्ट्रोक के ऊपर आके स्ट्रोक इनेबल कर देना है और दूसरा यहाँ पे आपको जस्ट शैडो के ऊपर आके शैडो को इनेबल कर देना है। और इसका ब्लर रेडियस आप थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हो, 12% सही रहेगा। इतना काम आप कर दो। Then उसके बाद इसी को आप कॉपी कर दो, ठीक है, कॉपी हो गया। अब उसके बाद इसका साइज थोड़ा छोटा कर देंगे और यहाँ पे रखेंगे, बट इसे थोड़ा सा टिल्ड कर देंगे, ठीक है, मीन्स रोटेट कर देंगे। तो यहाँ स्क्रॉल करने के बाद हमें रोटेट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इसके ऊपर क्लिक करके -2 कर देंगे एंड उसके बाद इसी को फिर से कॉपी करके इस वाले साइड लाएंगे और इस वाले साइड प्लस में +2 करेंगे, ठीक है। तो आगे जाते हैं रोटेट के ऊपर और इस बार प्लस में 2 कर देते हैं। तो इतना काम कर देने से हमारा जो यहाँ पे इमेजेस हैं उसका डिज़ाइन क्रिएट हो गया। बस हमें इमेजेस को थोड़ा सही से एडजस्ट करने होंगे, तो ये थोड़ा सा इधर रहने से परफेक्ट हो जाएगा। हाँ, हो चुका। अब उसके बाद यहाँ इमेजेस चेंज करना होगा क्योंकि तीनों इमेजेस तो हमारे सेम है। तो इमेज के ऊपर क्लिक करते हैं और इमेज चेंज करने के लिए जस्ट आप यहाँ पे स्क्रॉल करना एंड टेक्सचर के ऊपर क्लिक करना, then उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आप यहाँ पे इमेज चेंज कर सकते हो। इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे इस वाले इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो जो ट्यूटोरियल में हमें दिखाना है वो सारा इमेजेस यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। अब उसके बाद हमें यहाँ टेक्स्ट लिखना है और आप देख सकते हो और कितना ज़्यादा ईजी है। हम जस्ट यहाँ पे इमेज चेंज करेंगे, टेक्स्ट चेंज करेंगे और हमारी दूसरी थंबनेल बन जाएगी, एक नया थंबनेल। तो समझ सकते हो बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट है इसका। तो अब यहाँ पे टेक्स्ट लिखने के लिए आपको सिंपली सा टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, then edit के ऊपर जाना है एंड जो आप लिखना चाहते हो आप वहाँ लिख देना, ठीक है। ओके, तो ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पे एंड उसके बाद इसे कैपिटल कर देंगे और जस्ट यहाँ पे ओके करेंगे। तो ये हमारा टेक्स्ट यहाँ पे ऐड हो गया। तो फर्स्ट टेक्स्ट ये है, सेकंड एक और टेक्स्ट हम ऐड करेंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। तो एक टेक्स्ट आप यहाँ पे ऐड कर दो, then उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने ना फॉन्ट का ऑप्शन आएगा, फॉन्ट के ऊपर आप क्लिक कर देना। Then उसके बाद आप माई फॉन्ट के ऊपर जाके कोई एक अच्छा सा फॉन्ट यूज़ कर सकते हो। अच्छा सा फॉन्ट मीन्स क्या कि थोड़ा बोल्ड होना चाहिए और कुछ नहीं। तो ये देख सकते हो ये कैपलर जो है वो एक अच्छा फॉन्ट है, बोल्ड है। तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कुछ और बोल्ड फॉन्ट्स का भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, जिससे कि आप यहाँ देख सकते हो मेरे पास काफ़ी सारे हैं। तो इनमें से जो मुझे सही लगेंगे उनका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से किसी को गेन कर लेना एंड उसके बाद आपको जस्ट डन कर देना है। तो ये यहाँ पे हमारा टेक्स्ट ऐड हो गया। अब इसमें हमें कलर्स को सेट करना होगा, ठीक है, इसमें इफेक्ट हमें क्रिएट करना होगा। तो आपको सबसे पहले कलर के ऊपर आना है एंड गार्डियंट के ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ पे प्लस का साइन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो कलर दिख रहा है ना, सेकेंड वाला कलर, इसके ऊपर जाना एंड कलर के ऊपर क्लिक करना और इसे पूरा वाइट कर देना है, ठीक है। वाइट करके इसे आप बिल्कुल सेंटर में लेके आ जाओ, सेंटर से थोड़ा सा आगे पीछे रहेगा कोई बात नहीं, बट सेंटर के अप्रॉक्स ले आना है और उसके बाद डन करना है। तो कुछ ऐसा इफेक्ट सबसे पहले क्रिएट होगा। Then आप इसे डन कर देना और इसका मैं साइज थोड़ा इंक्रीज कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको स्ट्रोक के ऊपर आना होगा एंड इसे इनेबल करना है और इसका कलर जो होगा वो वाइट आपको रखना है, ठीक है। वाइट रख के इसका स्ट्रोक स्ट्रेंथ आप यहाँ पे 3 रख सकते हो। Then just done कर देना और उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट इनर शैडो के ऊपर आना है, इसे इनेबल करना है और इसमें आपको वाइट कलर को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो इनेबल करने के बाद यहाँ हम वाइट कलर को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद सिंपली से इसे डन कर देंगे। Then उसके बाद आपको शैडो के ऊपर क्लिक करना है और इनेबल कर देना है शैडो को। Then यहाँ पे ये जो आपको ब्लर रेडियस दिख रहा है ना, इसे आप बिल्कुल 1 या 2 रख सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं रखना है, ठीक है। Then outer glow को भी इनेबल कर देना है और यहाँ पे जस्ट इसे -2 और इसे +2 कर देना है या फिर -3 या फिर +3 कर सकते हो, इतना आपको कर देना है। Then done करना है। तो आप देख सकते हो हमारा जो ये टेक्स्ट का इफेक्ट वो क्रिएट हो गया। ये वाला जो फॉन्ट है ना वो उतना अच्छा नहीं है, तो इसलिए मैं इसे चेंज करना चाहूँगा, इस फॉन्ट के कारण अच्छा नहीं लग रहा है। तो ये वाला फॉन्ट सही है तो इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद डन करते हैं। तो ये फॉन्ट वाला काम हमारी हो चुकी। अब उसके बाद हमें यहाँ पे सेकेंड टेक्स्ट लिखना है, ठीक है। तो उसे लिखने के लिए प्लस बटन के ऊपर क्लिक करना, एडिट के ऊपर क्लिक करना और जस्ट यहाँ पे Reel editing लिख देते हैं, Reel editing एंड उसके बाद इसे डन कर देते हैं, ठीक है। और इसे नीचे में ले आएंगे और इसका साइज थोड़ा सा हम छोटा कर देंगे, तो इतना छोटा करके जस्ट कलर के ऊपर जाना है और जस्ट कलर आप यहाँ पे ब्लैक सेलेक्ट कर लेना एंड स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने एक बैकग्राउंड का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है, इसे इनेबल करना है और इसका कलर को आप यहाँ पे ये रख सकते हो येलो, ठीक है। और इसे थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे, उसी तरीके से इसे भी इंक्रीज कर देंगे एंड इसे रेडियस को इंक्रीज करके ऐसा क्रिएट कर लेंगे। Then done करना है और उसके बाद यहाँ पे फॉन्ट के ऊपर क्लिक करना है और एक अच्छा सा फॉन्ट या फिर जो अभी आप यूज़ कर रहे थे वही फॉन्ट को यूज़ कर सकते हो। तो फॉन्ट को सेलेक्ट करके जस्ट डन करना है एंड आप देख सकते हो इतना काम हमारा हो चुका है। अब उसके बाद ना इसे और परफेक्ट क्रिएट करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करना एंड शेप्स के ऊपर जाना, शेप को कुछ इस तरीके से आप क्रिएट कर लो, ठीक है। Then यहाँ पे आपको गार्डियंट के ऊपर जाना है, इसे इनेबल करना है, कोई सा भी एक सेलेक्ट कर लेना या फिर प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करके जस्ट इसे सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। और एक कलर को पकड़ लेना और इसका जो क्या बोलते हैं ट्रांसपेरेंट, हाँ ओपेसिटी ओपेसिटी को बिल्कुल जीरो कर देना है ये वाला कलर का, ठीक है, फर्स्ट वाले कलर का, और इसे इस तरीके से नीचे कर देना है। Then done करें तो आप देख पाओ कुछ ऐसा एक शैडो इफेक्ट क्रिएट हो जाता है, जिसको आपको डन करके यहाँ पे फिक्स कर देना है और टेक्स्ट को इसके ऊपर रखना है। तो यहाँ क्लिक करेंगे, टेक्स्ट को पकड़ेंगे और इनके ऊपर कर देंगे। तो देख सकते हो ऐसा क्रिएट हो गया। तो ऑलमोस्ट हमारा यहाँ पे थंबनेल क्रिएट हो चुका है। अब उसके बाद जस्ट हमें यहाँ पे एरो ऐड करना है। तो इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करते हैं और एक एरो को यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं और जो मैं एरो यूज़ कर रहा हूँ उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो एरो को मैंने सेलेक्ट किया, डन करते हैं और इसे का साइज को कुछ इस तरीके से छोटा करके जस्ट यहाँ पे ऐसे ऐड कर लेंगे। और उसके बाद इसका कलर के ऊपर जाएंगे और इसे आप वाइट सेलेक्ट कर लेना सही रहेगा। तो कलर वाइट करके जस्ट आप यहाँ पे आना शैडो में, शैडो को इनेबल करना है और ब्लर रेडियस को कम करना है, 1 या 2 रखना है और इसे इंक्रीज करना है, ठीक है। तो ये कर देने से हमारा ये एरो भी क्रिएट हो गया। जस्ट इसे को आप डुप्लीकेट कर लेते हैं और यहाँ पे क्रॉप के ऊपर जाके इसे फ्लिप कर देंगे, ठीक है। Then उसके बाद इधर कर देंगे और साइज़ थोड़ा ज़्यादा है तो साइज़ को थोड़ा छोटा कर लेते हैं। तो ये एरो वाला काम भी हो चुका। अब उसके बाद जस्ट यहाँ पे अगर आप चाहो तो लोगो लगा सकते हो, जो भी ऐप का आप यूज़ करने वाले हो। तो इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करते हैं एंड लोगो में यहाँ पे जस्ट VN का यूज़ कर लेता हूँ और इसे सर्कल में करके जस्ट डन कर लेते हैं एंड इसका साइज़ को छोटा कर लेते हैं यहाँ पे और इस वाले कॉर्नर में फिक्स कर देते हैं। Then इसका भी जो आप शैडो है उसे इनेबल कर देना, बट ब्लर रेडियस को फिर से कम करना है 1-2 पे एंड इसे यहाँ पे इंक्रीज करना है, ठीक है। और कलर को आप यहाँ पे येलो यूज़ कर सकते हो, बढ़िया लगता है। तो इंक्रीज ना करके इसे डिक्रीज करेंगे तो ये साइड आ जाएगा जो कि सही रहेगा, ठीक है। Then done कर लेते हैं। तो ये देख सकते हो ये यहाँ पे क्रिएट हो गया, बट थोड़ा ज़्यादा इधर आ गया तो इसे थोड़ा कम कर लेते हैं, ओके। एंड इसमें आप स्ट्रोक भी दे सकते हो, स्ट्रोक के ऊपर जाना, इनेबल करना और ब्लैक स्ट्रोक को दे देने से सही रहेगा। तो इसे दे दिए, फिर इसे को डुप्लीकेट कर लेंगे, मीन्स कॉपी, और यहाँ पे ला के रख देंगे। जस्ट इस बार इसका शैडो के ऊपर जाके ये जो माइनस में इसे प्लस में कर देंगे, ठीक है। Then done करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारे पिक्सल लैब में काम था वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद सिर्फ हमें कलर ग्रेडिंग करना है और इसे परफेक्ट क्रिएट करना है। तो सेव वाले बटन के ऊपर क्लिक करके सेव एज अ इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, कस्टम के ऊपर जाएंगे और इसे अल्ट्रा सेलेक्ट करके सेव कर लेंगे, ठीक है। ये सेव हो गया। अब उसके बाद हम अपने यहाँ पे लाइटरूम को ओपन करेंगे और उसके बाद यहाँ पे अपनी फ़ोटो को ऐड करेंगे। तो प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक कर लेते हैं, then यहाँ से अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो फोटो यहाँ रहा, इसे सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर लेंगे। फोटो हमारी यहाँ पे ऐड हो जाएगी। ऑल फोटोज़ के ऊपर आपको क्लिक करना, फोटो ऐड हो गया, ठीक है। अब इस फोटो को कलर ग्रेड करने के लिए जो सबसे बेसिक चीज़ है वो ये है कि कलर में आपको आना है और टेम्परेचर को कम करना है, ठीक है। इसे टेम्परेचर को आप यहाँ पे कम करना और टिंट को आप इंक्रीज करोगे। Then उसके बाद विब्रेशन और ये सेचुरेशन को आपको इंक्रीज करना है। Then आप देख पाओगे टेक्स्ट में बिल्कुल हमारे सेम एडिटिंग हो चुकी। अब वो थोड़ा और अच्छा क्रिएट करने के लिए आपको लाइट के ऊपर आना है, एक्सपोजर को थोड़ा सा इंक्रीज करना है, कॉन्ट्रास्ट को अच्छा खासा इंक्रीज कर देना है। Then यहाँ इफेक्ट के ऊपर आप आना, विंटेज को जस्ट आप यहाँ से कम कर दो, ठीक है।
Then आप इसमें आ सकते हो डिटेल में, शार्पन ये सबको इंक्रीज कर सकते हो ताकि यार क्वालिटी थोड़ी सही हो जाए फोटो की, देखने में सही लगे हमारा थंबनेल, ठीक है। इफेक्ट वाले सेक्शन में भी आपको क्लैरिटी एंड टेक्सचर मिलता है, इन्हें आप इंक्रीज कर देना। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो थंबनेल है वो भी क्रिएट हो चुका है। और इसमें कलर जो है ना, टेम्परेचर आप थोड़ा कम रखोगे तो सही लगेगा, ठीक है। तो देख सकते हो इस तरीके से करके हम इस थंबनेल को क्रिएट कर सकते हैं। बैकग्राउंड से लेके टेक्स्ट हर एक चीज़ को हमने यहाँ पे पिक्सल लैब की हेल्प से ही क्रिएट कर लिया और बहुत ही ईजिली क्रिएट कर चुके हैं हम। अब उसके बाद सिंपली सा शेयर वाले बटन के ऊपर क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर देंगे एंड बन के रेडी हो चुका। तो इस तरीके से इसे क्रिएट किया जाता है। I hope आपको मैंने हर एक स्टेप दिखा दिया और आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहो।